दीश में अब योगी मूदी का राज नहीं चलेगा ये कहने वाला 20 साल का ये चात्र बड़े कान को अंजाम दे चुका है इसके बाद इसने लोगों को धमकाते और बरगलाते हुए वीडियो पोस्ट किया वीडियो में दिख रहा है ये शक्स का नाम लारेब हाश्मी जिसने महस टिकेट और किराय को लेकर हुए विवात के बाद बस कंड़क्टर की गर्दन पर चापड से हमला कर दिया इसके बाद खुद वीडियो बना कर अपना अपराद तो कबूल लिया लेगिन साथ में लोगों को चेतावनी दे रहा है वीडियो में आरोपी हाश्मी प्रदानमंत्री नरेंद्र मोदी और योगी आदित्तनात का नाम भी लेता सुनाई दे रहा है हाश्मी इंजिनेरिंग के फस्ट येर का स्टूडेंट है उसने बस कंड़क्टर विश्वकर्मा की गर्दन पर चापड से हमला किया जिसमें उसकी गर्दन और शरीर के अन्य हिस्सों में गंभीर चोटे आई इसके बद हाश्मी बस से कूद गया और छिपने के लिए एक कॉलेज परिसर में जागुसा और यहीं इसने अपने कबूल नामे का वीडियो बनाया वीडियो में हाश्मी को अपनायात कबूल करते हुए और बस कंडक्टर पर रीश निंदा में शामिल होने और पैगंबर मुहमत का अपमान करने का आरोप लगाते हुए चापड भी लहराया अगाम दे रहा है जिसने हुजिन के खड़ाब बात की है लबैक या रसूल अल्ला हम जीएंगे आपके लिए आपके लिए इंशालला मार देंगे तो यह ना समझे कि हुकूमत नोदी है योगी की है नहीं हमारे दिनों पर राज सिर्व मुस्तफा जानी रह्मान कर दो जि इसने वो जासना करते हैं तू बच्टे सभी तनुदा सना है जूद उलाम कैसे होते हैं या आपने फर्माए था अल्ला कि निकलो परिष्टे आएंगे वहने में दिम्रत फर्मां एक कतल निकरना तुसमाने इसलाम दे लाशों देंग लगा देने इंशालला लबैक या रस इसने कॉलेज में घुस कर छेपे आरूपी को पकड़ लिया लेकिन हधियार की निशान देही के समय आरूपी हाश्मी ने पुलिस पर ही हमला कर दिया जिसके बाद जवाबी कारवाई में हाश्मी के पैर में गोली लगी और मुट भेड में वो पकड़ लिया गया 2014-2020 को थाना अभ्योगी छेतर में ये इंफॉर्मिशन नहीं कि शांती पुरम से रिमन रोब जाने वाली सिटी बस में टेकेट के पैते को लेकर विवाद हो गया जिसमें लारेव हुसेन, son of मौहमद जूनुस, उमर करीब 20 सार ने बस कंड़क्टर को चापड से मार कर आयल कर दिया, बस कंड़क्टर को तुरंद हस्पता ले जाये गया और लारेव हुसेन, अभ्युक्त को पुलिस हिरासत में ले लिया गया है, आगे की विदिक कारवाई करी जा रही है आरोपी छात्र लारेव हाश्मी प्र्यागराज के सोरां विलाके का रहने वाला है पुलिस और सुरक्षा एजिंसियां भी इस वीडियो के सामने आने के बाद एक्टिव हो गई और सुरक्षा एजिंसियों को छात्र के आतंकी गतिविदियों से जुड़े होने का शक है, जिसकी जाच लगातार की जा रही NBT Online की रिपोर्ट